Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे सेवन स्टैंडर्ड का science lesson number 16 natural resources, इस लेसन का सेकेंड पार्ट। फर्स्ट पार्ट मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो फर्स्ट पार्ट को भी ज़रूर देखिए, तभी जो सेकंड पार्ट है वो आपको अच्छे से समझ में आएगा। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, आपको सेवन स्टैंडर्ड के सारे सब्जेक्ट के वीडियोस इस चैनल पे मिल जाएंगे। तो जैसे हमने फर्स्ट पार्ट में देखा था कि natural resources क्या होते हैं, कि ऐसे रिसोर्सेज जो हमें नेचर में अवेलेबल होते हैं जिनसे हमारी सारी ज़रूरतें पूरी होती है, वो हमने देखा था। उसके बाद कौन से मिनरल्स हमें मिलते हैं, मिनरल्स और किस तरीके से वो फॉर्म होते हैं, ये हमने देखा था कि नेचर से वो कैसे मिलते हैं। उसके बाद हमने इंपॉर्टेंट मिनरल्स और ओर्स उनके यूजेस भी देखे थे। उसके बाद हमने देखा था कोल फॉर्मेशन किस तरीके से होता है, जैसे कि यहाँ पे आपको पिक्चर में भी दिया है फॉर्मेशन ऑफ कोल, तो ये भी हमने फर्स्ट पार्ट में देखा था। अभी सेकेंड पार्ट में हम देखेंगे formation of mineral oil and natural gas, कि जिस तरीके से हमने देखा था कि कोल फॉर्म होता है उसी तरीके से क्या होता है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन भी दिया है, how were mineral oil and natural gas form, कि जैसे मिनरल ऑयल हमें मिलता है, नेचुरल गैस मिलता है, ये कहाँ से मिलते हैं, हमें ज़मीन के अंदर से मिलते हैं। तो ये फॉर्म कैसे होते हैं, जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट पिक्चर में आपको क्या दिया है, मिलियंस ऑफ ईयर्स एगो। तो मिलियंस ऑफ ईयर्स एगो अगर हम उस समय अगर हम बात करेंगे तो समुद्र में कई सारे टाइप के एनिमल्स और प्लांट्स रहा करते थे। थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स एगो हमने अगर देखा तो उसमें से कई सारे एनिमल जो है एक्सटिंक्ट हो चुके थे, प्लांट्स जो है वो एक्सटिंक्ट हो चुके थे। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो हमें सॉइल के लेयर नज़र आएंगी। उसके बाद एट प्रेजेंट, मतलब अगर अब उस समय, आज के डेट में अगर हम उसी जगह पे अगर जाएंगे तो वहाँ पे जो है हमें चेंजेस दिखाई देंगे, पानी की लेवल कम होती हुई दिखाई देंगी, या फिर जो लेयर्स होते हैं सॉइल के एक के ऊपर एक हमें बहुत सारे दिखाई देंगे। तो इनके कारण, प्रेशर के कारण जो होता है, जो एनिमल्स हो, जो प्लांट्स हो, जो समुद्र के अंदर थे वो नीचे अगर ज़मीन के नीचे दब जाते हैं तो वहाँ पे प्रेशर के कारण उनसे क्या होते हैं, मिनरल ऑयल और नेचुरल गैस फॉर्म होते हैं। वो आगे भी हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे आपको पिक्चर में दिया था। नेशनल इंस्टीट्यूशंस कौन से हैं वो हम देखेंगे। The oil and natural gas corporation, जिसे O N G C short form में लिखा जाता है, वॉज इस्टेब्लिश ऑन फोर्टीन अगस्त 1956। तो 1956 14 अगस्त में, अ, इसे क्या किया गया था, इस्टेब्लिश किया गया था। It functions under the ministry of petroleum and natural gas of the government of India. तो ये गवर्नमेंट की कंपनी हम कह सकते हैं, या फिर उन्होंने ये फाइंड आउट किया था कि किस तरीके से ज़मीन के अंदर जो पेट्रोलियम, अ, या फिर नेचुरल गैस जो होता है उसे हम हमारे लिए यूज़ कर सकते हैं। O N G C is the largest oil and gas research and production company in India. कि इस कंपनी ने फिर क्या किया कि कौन से जगह पे इस तरीके के ऑयल या फिर गैस के, अ, गैस हो सकता है, या फिर उसके ऊपर रिसर्च करना हो, प्रोडक्शन करना हो और उसके बाद जो है लोगों तक पहुंचाना हो, ये सारे काम उन्होंने किए हैं। Its head office it, uh, is at Dehradun Uttarakhand. तो उत्तराखंड में इनका जो हेड ऑफिस है वो है।
ONGC produces about 77% of the crude oil and about 62% of the natural gas produce in India. तो इंडिया में जो क्रूड ऑयल का प्रोडक्शन होता है 77% यही कंपनी करती है। उसके बाद जो नेचुरल गैस होता है उसका प्रोडक्शन 62% ये, अ, इंडिया में यही कंपनी करती है। Of the 7 commercial important underground oil reserve in India, ONGC has successfully explored 6। तो जो भी 7 कमर्शियल, अ, इंपॉर्टेंट जो अंडरग्राउंड ऑयल रिजर्व्स थे उनमें से 6 जो है वो ONGC जो कंपनी है उन्होंने ही एक्सप्लोर किए थे। तो इनका काफ़ी योगदान है इसमें, हम ऐसे कह सकते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे mineral oil. Mineral oil is the liquid fuel form by the decomposition of organic substances buried underground. Underground जैसे कि हमने पहले देखा कि natural resources में हमें जो मिनरल्स मिलते हैं उनमें वो सॉलिड भी होते हैं, लिक्विड एंड गैसेस फॉर्म में भी होते हैं। जैसे कि हमने फर्स्ट पार्ट में सॉलिड देखा था कि क्या होते हैं, जो मेटल्स होते हैं, मेटल या फिर नॉन मेटल जो होते हैं सब्सटेंसेस वो। उसके बाद लिक्विड में क्या आएगा तो मिनरल ऑयल, और गैसेस में क्या आएगा, नेचुरल गैस जो होते हैं वो आएंगे। तो मिनरल ऑयल कैसे बनता है कि जैसे डिकम्पोजिशन होता है ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस का, तो फिर ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस में क्या आएंगे, जो प्लांट्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, वो ब्यूरिड अंडरग्राउंड मीन्स ज़मीन के नीचे दब जाते हैं। Millions of years ago bodies of dead sea organism sank to the bottom of the sea. तो जो इनकी, अ, डेड बॉडीज़ होती है एनिमल्स, अ, एनिमल्स की या फिर जो प्लांट्स के रिमेन्स होते हैं वो कहाँ पे जाते हैं, सी के बॉटम में अगर रहते हैं। Layers of soil and sand collected on them, और कुछ, अ, हज़ारों साल के बाद जैसे कि सॉइल का वहाँ पे लेयर बढ़ता जाता है या फिर सैंड जो होती है वहाँ पे जमा हो जाती है। Due to high high pressure and temperature the remains of the dead organism were transform into mineral oil. जैसे कि हमने कोल का फॉर्मेशन देखा था उसी तरीके से होता है, लेकिन यहाँ पे क्या होगा कि प्लांट्स भी होंगे और जो एनिमल्स होते हैं तो उनका जो रिमेन होता है वो दब जाता है ज़मीन के नीचे, और उसके बाद उसके ऊपर जो हाई प्रेशर होता है या फिर जो ज़मीन की टेम्परेचर वहाँ पे ज़्यादा होता है, इसके कारण, अ, जो भी रिमेन वहाँ पे होता है डेड ऑर्गेनिज्म का वो ट्रांसफॉर्म हो जाता है किसके अंदर, मिनरल ऑयल्स के अंदर। उसके बाद देखेंगे the underground mineral oil is extracted through oil wells. तो ऑयल वेल्स होती है, तेल के कुएं हम कह सकते हैं, तो उसमें से फिर क्या किया जाता है, अंडरग्राउंड जो मिनरल ऑयल होता है वो निकाला जाता है। जो भी, अ, उस ज़मीन में मिनरल ऑयल होता है वो एक्सट्रैक्ट कहाँ पे होता है, ऑयल वेल्स में, और फिर वो वेल्स बना के हम लोग क्या करते हैं, उसे निकालते हैं। Mineral oil is found mainly in oil sands, shale, sandstone and limestone at a depth of about 1000 to 3000 meters के अंदर ये जो होता है सैंडस्टोन, लाइमस्टोन, सैंड शेल जो होता है वहाँ पे क्या किया जाता है, इस तरीके से खोजा जाता है कि वहाँ पे मिनरल ऑयल वेल्स होंगी या नहीं। Mineral oil is also known as petroleum और क्रूड ऑयल भी उसे कहा जाता है। It is greenish brown in colour. ये इसका कलर कैसे होता है तो ग्रीनिश ब्राउन कलर का होता है। Petroleum is a mixture of many compounds mainly of the hydrocarbon type. Petroleum जो होता है डायरेक्टली हमें सेपरेट ऐसे नहीं मिलेगा, उसके कई सारे कंपाउंड फॉर्म में हमें मिलता है जिसमें हाइड्रोकार्बन टाइप प्रेजेंट होते हैं।
It also contain compound of oxygen, nitrogen and sulphur. Petroleum is extracted through oil wells and refined by fractional distillation to separate other components. कि जैसे हमने देखा पेट्रोलियम फ्री फ्री तो हमें मिलता नहीं या फिर डायरेक्टली प्योर होके तो नहीं मिलेगा, तो ये मिक्स फॉर्म में आता है, कंपाउंड फॉर्म में आता है, तो फिर उसके बाद उसे डिस्टिलेशन के थ्रू या फिर सेपरेशन का मेथड करके उसे क्या किया जाता है, सेपरेट किया जाता है। Aviation petrol, gasoline, diesel, kerosene, naphtha, lubricating oil, tar are all obtained from petroleum. तो पेट्रोलियम से ही ये बाकी की चीज़ें जो होती है वो सेपरेट की जाती है। They are use as a fuel and for production of dyes, pesticides, perfumes and artificial fibres. तो इनके अगर यूजेस हम देखेंगे तो ये सारे यूजेस आपको दिए हैं, जैसे कि डाइज बनाने हो, पेस्टिसाइड्स होते हैं, परफ्यूम्स होते हैं या फिर आर्टिफिशियल फाइबर्स जो होते हैं उनको बनाने के लिए ये काम आता है। नेक्स्ट हम देखेंगे कि गैसेस कौन से होते हैं, नेचुरल गैस कौन से होते हैं जो हम लोग यूज़ करते हैं। Natural gas is an important fossil fuel, तो इसे भी फोसाइल फ्यूल ही कहा जाता है क्योंकि ये भी ज़मीन के नीचे ही हमें मिलता है। It is found associated with petroleum in underground oil wells and in some places as a natural gas alone. कई बार हमें पेट्रोलियम जो अंडरग्राउंड ऑयल जो होते हैं उनके जो वेल्स होते हैं वहीं पे ये नेचुरल गैस मिल जाते हैं या फिर कई बार वो सेपरेटली भी हमें अलग जगह पे मिलते हैं। The main component of natural gas is methane. सबसे मेन जो कंपोनेंट अगर हम देखेंगे नेचुरल गैस का तो वो कौन सा होता है, मीथेन होता है, जिसे सी एच फोर से डिनोट किया जाता है। उसके बाद है वाइल इथेन होता है, उसमें प्रोपेन हो, ब्यूटेन हो, ये सारे स्मॉल प्रोपोर्शन में क्या होते हैं वहाँ पे प्रेजेंट होंगे, लेकिन मेन जो ज़्यादा मात्रा में अगर हम देखेंगे ज़्यादा क्वांटिटी होती है वो होती है मीथेन की। Natural gas is form from the remains of organism buried deep underground and subjected to high pressure. तो नेचुरल गैस भी किस तरीके से बनते हैं कि जो रिमेन्स होते हैं ऑर्गेनिज्म के वो क्या होते हैं, ज़मीन के नीचे दब जाते हैं, वहाँ पे हाई प्रेशर और हीट के कारण वो दबते हैं, तो वहाँ पे वो गैसेस क्या होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं। This fuel can be carried over long distances by means of gas pipeline. तो ये जो नेचुरल गैसेस होते हैं उनको भी अगर एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करना होता है तो उसके लिए पाइपलाइंस बनाई जाती है और उसके थ्रू उसे लेके जाते हैं। But in the absence of a network of pipelines, लेकिन ऐसे जगह पे पाइपलाइंस अगर नहीं होंगी तो वहाँ पे किस तरीके से हम लेके जा सकते हैं। It is transform under a high pressure into compress natural gas जिसे सी एन जी भी कहा जाता है एंड लिक्विफाइड नेचुरल गैस जिसे एल एन जी भी कहा जाता है। तो ये गैसेस होते हैं कि उसके ऊपर उसे क्या किया जाता है, हम लोग एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं ईजीली। अब देखेंगे हम कैरेक्टरिस्टिक ऑफ सीएनजी कि सीएनजी की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है। कैचेस फायर इजीली, ये जल्दी जो है आग को पकड़ लेता है। No solid waste remain after combustion, तो सीएनजी गैस जलने के कारण कोई भी सॉलिड वेस्ट नहीं बचता है। Carbon dioxide and water are form in small quantities, तो उसके जलने के बाद कार्बन डाइऑक्साइड या फिर वाटर जो है फॉर्म होता है, लेकिन स्मॉल क्वांटिटी में होता है। Other pollutants are not produce, बाकी के भी जो पोल्यूटेंट्स होते हैं जो कि हमारे एयर को ख़राब कर सकते हैं या फिर जिससे प्रदूषण बढ़ सकता है, वो यहाँ पे क्या नहीं होते हैं, प्रोड्यूस नहीं होते हैं। कैन बी ट्रांसपोर्टेड ईजिली और इजीली ट्रांसपोर्ट भी किया जाता है। Combustion can be control easily और अगर आग लगती भी है, इसका जो भी कम्बशन होता है उसके ऊपर हम लोग ईजिली जो है आग के ऊपर कंट्रोल भी कर सकते हैं। डू यू नो में देखेंगे fossils are the preserve remains of dead organism in rock. Fossil are the sign of their existence left behind by organism that got buried billions of years ago. जैसे कि डायनासोर तो हमने नहीं देखे थे, फिर डायनासोर का हमें पता कैसे चला कि उनका जो बोन स्ट्रक्चर होता है, अगर कोई एनिमल मर जाता है तो उसके ऊपर कई सारे जो सॉइल, जैसे कि हम कह सकते हैं सॉइल होता है, उसके ऊपर अगर रॉक है, रॉक के नीचे दब जाते हैं तो क्या होता है कि उनके जो बोन स्ट्रक्चर होता है उनका एक्सप्रेशन जो होता है वो हमें वहाँ पर रॉक्स के ऊपर या फिर जो सॉइल होगी उसके ऊपर दिखाई देता है। तो अगर डायनासोर हमने नहीं देखे तो हमें कैसे पता चला? इसी तरीके के जो उनके एग्जिस्ट होने के बाद कुछ भी उनका जो बचा हुआ फोसाइल मिल जाता है उनसे फिर स्टडी या फिर रिसर्च किए जाते हैं। Sometimes impressions of the organisms are seen on the surface of coal and stones, क्योंकि कोल जो होता है या फिर स्टोन जो कोल जो होता है वो भी ज़मीन के नीचे अगर बनता है तो वहाँ पे क्या ऐसे जो एनिमल्स होते हैं जो ज़मीन के नीचे दब जाते हैं तो उनका जो इम्प्रेशंस होते हैं वो क्या होते हैं, छप जाते हैं। जैसे कि अगर कोई चीज़ हमने आटा लिया, उसके ऊपर आपने कॉइन को दबाया तो क्या होगा, वो जो कॉइन का शेप होगा या फिर जो भी होगा इंप्रेशन वहाँ पे हमें दिखाई देगा उसके ऊपर। उसी तरीके से जो भी उनके बोन्स होते हैं उनका स्ट्रक्चर जैसे होगा वही इंप्रेशन हमें उस कोल के ऊपर, स्टोन के ऊपर दिखाई देता है। यूज योर ब्रेन पावर में देखेंगे why is mineral oil called liquid gold. इसे लिक्विड गोल्ड क्यों कहा जाएगा? क्योंकि हमें पता है कि मिनरल ऑयल हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट होता है। डे टू डे लाइफ में कितनी सारी जगह पे हम लोग मिनरल ऑयल्स को यूज़ करते हैं और ये जो होता है काफ़ी महंगा भी होता है, इसके लिए हम उसे लिक्विड गोल्ड भी कह सकते हैं। Why is coal called black gold? तो कोल को भी ब्लैक गोल्ड क्यों कहा जाता है? इसी तरीके से कि इनकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा होती है, महंगे होते हैं और यूज़फुल होते हैं और हमेशा हमें लगने वाले हैं, तो इसके लिए इसे ब्लैक गोल्ड भी कहा जाता है। What would happen if underground mineral resources are exhausted? अगर ज़मीन के नीचे जो भी मिनरल रिसोर्सेज होते हैं जिनसे हमें मिनरल ऑयल हो, नेचुरल गैस हो या फिर मेटल्स जो मिलते हैं, अगर ये नहीं मिलेंगे तो क्या होगा कि हमारे डे टू डे लाइफ में इनके हम कितने सारे यूजेस देखते हैं, तो हमारी जो ज़रूरतें हैं वो पूरी करने के लिए हमें सोर्सेसेस नहीं होंगे तो क्या होगा कि जो लाइफ हमारी ईजी हो चुकी है इन सब चीज़ों के कारण वो नहीं होगी, तो काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स को हमें फेस करना होगा। डू यू नो में देखेंगे लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस क्या होता है। तो एलपीजी गैस क्या होता है, जो हमारे घरों में हम लोग गैस सिलेंडर्स यूज़ करते हैं तो वही होता है LPG. Petroleum gas is obtained during refining of crude petroleum. तो क्रूड पेट्रोलियम जैसे मिनरल ऑयल्स हमने देखा तो उसे जब निकाला जाता है तो उस समय पेट्रोलियम गैस ऑब्टेन होता है। Petroleum gas is transformed into a liquid by subjecting it to high pressure and reducing its volume to 1.240 of the original. तो उसका ओरिजिनल जो वॉल्यूम होता है उसे कम कर दिया जाता है और प्रेशर को हाई कर दिया जाता है और फिर उसको यूज़ किया जाता है, जैसे कि स्टोर किया जाता है। It is stored in a thick walled steel cylinder so that under pressure it remains in the liquid state. Under pressure ये क्या रहेगा? लिक्विड स्टेट में रहेगा, लेकिन उसके ऊपर प्रेशर जब निकाला जाता है या फिर वो बाहर जब सिलेंडर से आएगा तो वो गैस फॉर्म में आता है। As it comes out from the storage cylinder it is transform back into a gas. जैसे कि हम गैस जलाते हैं तो उस समय जब हीट प्रोड्यूस होती है तो वो जो गैस होता है वो कैसे गैस फॉर्म में होता है, गैस फॉर्म में वो बाहर निकल के आता है, लेकिन सिलेंडर में जब भरा जाता है तो वो पेट्रो क्या कहते हैं, लिक्विड स्टेट में होता है। This gas contains mainly two components, propane और ब्यूटेन होता है, जिनका रेशो होता है thirty as to seventy. It is it is an odourless gas. Odourless means क्या कि इसकी कोई भी स्मेल नहीं होती है, लेकिन फिर जब हम गैस जलाते हैं या फिर जो गैस लीकेज अगर होती है तो हमें उसकी स्मेल क्यों आती है, तो उसमें स्मॉल अमाउंट में क्या होता है, इथिल मरकैप्टन होता है, मरकैप्टन होता है, जिसके कारण उसे क्या होती है, स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है उस गैस को, और वो स्मॉल क्वांटिटी में वहाँ पे ऐड किया जाता है इसके लिए कि उसकी स्मेल आए, जिसके कारण अगर कभी लीकेज होता है गैस का तो हमें पता कैसे चलेगा, अगर उसका ऑर्डर नहीं रहेगा, उसे स्मेल नहीं होगी तो हमें वो पता नहीं चलेगा, हम डिटेक्ट नहीं कर पाएंगे कि लीकेज हो रहा है। तो इसके लिए उसे ऐड किया जाता है स्मॉल क्वांटिटी में, जिसके कारण हमें स्मेल आती है और हम पता कर सकते हैं कि लीकेज हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। और immediately and thus avoid any accident, तो एक्सीडेंट होने से बच सकता है क्योंकि लीकेज अगर होगा और गैस अगर जलाते हैं हम उस समय तो एक्सीडेंट होने के चांसेस होते हैं। Why is natural gas an eco friendly fuel? तो उसे नेचुरल गैसेस को इको फ्रेंडली क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनसे पोल्यूशन कम होता है, इसके लिए भी कह सकते हैं हम कि वो इको फ्रेंडली होते हैं। The demand for fuels has increase greatly due to the rapidly growing population, कि अगर पॉपुलेशन बढ़ेगा तो उनकी ज़रूरतें भी बढ़ती है, तो जैसे कि डिमांड होती है इन सारी चीज़ों की, नेचुरल गैस हो, नेचुरल ऑयल हो, तो इन सारी चीज़ों की भी डिमांड क्या होती है, पॉपुलेशन जैसे बढ़ेगा उससे वैसे ही बढ़ती जाती है। But the reserves of fossil fuel are limited. लाखों सालों पहले जब बने हुए थे वो फोसाइल फ्यूल्स, उनसे ही ये नेचुरल गैस ऑयल वगैरह बना हुआ है, तो वही हम यूज़ करेंगे, तो वो क्या है, लिमिटेड है। It is becoming difficult to meet the increase demand. तो ऐसे तो नहीं है कि हमारी डिमांड बढ़ रही है तो वहाँ पर भी सोर्सेज बढ़ रहे हैं, ऐसे नहीं होगा। जितने सोर्सेस है उससे ही हमें क्या करना है, अपना काम चलाना है, तो कहीं ना कहीं वहाँ पे उनके ऊपर भी क्या होता है, थोड़ा सा प्रेशर बढ़ जाता है।
या फिर कह सकते हैं कि लिमिटेड सोर्सेस है और पॉपुलेशन ज़्यादा है तो डिमांड भी ज़्यादा बढ़ जाती है। The likelihood of this reserves getting exhausted is known as the energy crisis. तो एनर्जी क्राइसिस हो सकती है, एनर्जी प्रॉब्लम्स ऐसे हो सकते हैं कि हमें ईजिली गैस नहीं मिलता है या फिर उनके दाम ज़्यादा बढ़ जाते हैं, डीजल पेट्रोल जो है उनके भाव बढ़ जाते हैं। तो क्यों बढ़ जाते हैं? क्योंकि लिमिटेड सोर्स है और हमारी डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है, इसके लिए उनके भाव भी बढ़ जाते हैं। As the reserves of fossil fuels, namely mineral oil and coal, are limited and the demand is increasing. तो ये सब क्या है, लिमिटेड फॉर्म में है और हमारी डिमांड काफ़ी बढ़ रही है। Alternative fuels are coming into use. तो उनके अल्टरनेटिव जो फ्यूल्स होते हैं फिर उनको यूज़ किया जाता है। हाइड्रोजन, बायोफ्यूल्स, मिथेनॉल और वुड अल्कोहल, इथेनॉल और green alcohol are some of the alternative fuels. तो इनको अल्टरनेटिव फ्यूल्स को भी यूज़ किया जाता है क्योंकि वहाँ पे तो सोर्सेस लिमिटेड है और डिमांड को अगर हमारे लोगों की जो ज़रूरतें होती है उनको पूरे करना है तो कुछ ना कुछ अल्टरनेटिव फाइंड आउट किए जाते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे फॉरेस्ट रिसोर्सेज कि फॉरेस्ट से हमें कौन से रिसोर्सेज मिलते हैं। What is mean by forest. अभी फॉरेस्ट क्या होता है ये सबको पता है कि जहाँ पे जंगल हो, कई सारे ट्रीज होते हैं, डिफरेंट टाइप के एनिमल्स होते हैं, प्लांट्स होते हैं, तो वो होता है forest. What are their uses, उनके यूजेस क्या होते हैं? कई सारे यूजेस होते हैं कि वो ट्रीज हमें काम आते हैं, उनके मेडिसिनल यूजेस होते हैं, बाकी के भी यूजेस होते हैं, या फिर वहाँ पे एनिमल ज़्यादा होते हैं तो फिर एनिमल से भी हमें फ़ायदा होता है। An extensive area of land covered by a variety of plants is called a forest. Forest किसे कहा जाता है कि एक्सटेंसिव एरिया, काफ़ी बड़ा जो एरिया होता है या फिर ज़मीन होती है कवर्ड विथ, किससे कवर्ड होती है, प्लांट से, ट्रीज ज़्यादा होते हैं वहाँ पे। A forest is a natural habitat of plants, animals and microbes, कि जहाँ पे कई सारे प्लांट्स होते हैं फॉरेस्ट में, एनिमल्स होते हैं एंड माइक्रोब्स भी होते हैं। About thirty percent of the total land of the world is covered by forest. तो हमारे पूरे वर्ल्ड का थर्टी परसेंट एरिया अगर हम देखेंगे ज़मीन का तो उसके ऊपर फॉरेस्ट है। Forest perform certain specific protective and productive function. तो प्रोटेक्टिव फंक्शंस भी होते हैं एंड उनके प्रोडक्टिव फंक्शंस भी होते हैं। अभी साइड में हम अगर देखेंगे येलो कलर के बॉक्स में तो यहाँ पे दिया है हमें प्रोटेक्टिव फंक्शंस ऑफ फॉरेस्ट कि प्रोटेक्टिव फंक्शंस क्या होते हैं इनके। तो फर्स्ट है to reduce the velocity of water flowing over the land, कि जहाँ पे जंगल ज़्यादा होते हैं वहाँ तो बारिश तो होती है, लेकिन ट्रीज़ के रूट्स जो है ज़मीन को पकड़ के रखते हैं, तो उसके कारण क्या होता है जो पानी है वो ज़्यादा ज़मीन के ऊपर से बह नहीं जाता है। ज़मीन के जो ट्री के जो रूट्स होते हैं वो भी क्या करते हैं, पानी को पकड़ के रखते हैं, या फिर उसके कारण क्या होता है अंडरग्राउंड वाटर जो होता है वो भी ज़्यादा बढ़ता है। टू प्रिवेंट सॉइल इरोजन, जैसे कि हमने अभी देखा कि ट्रीज़ के जो रूट्स ज़मीन को पकड़ के रखते हैं तो इसके कारण क्या होगा कि सॉइल इरोजन भी नहीं होता है और पानी जो है एकदम से बह के चला नहीं जाता है, वही ज़मीन के अंदर चला चला जाता है, जिसके कारण अंडरग्राउंड वाटर का लेवल भी बढ़ता है, सॉइल इरोजन भी कम होता है। सॉइल इरोजन का मीनिंग क्या होता है, जैसे कि अगर तेज बहा बहाव होते हैं पानी के, उसके साथ साथ जो है ज़मीन सॉइल जो होती है मिट्टी भी बह के चली जाती है, लेकिन अगर जहाँ पे जंगल होते हैं, फॉरेस्ट होते हैं, ट्रीज ज़्यादा होते हैं तो उनके रूट्स जो है सॉइल को पकड़ के रखते हैं, तो इसके कारण सॉइल इरोजन नहीं होता है। To help percolation of water into the ground, वही रीज़न दिया है कि पानी जो होता है सिप होता है ज़मीन के अंडर अंदर। टू कंट्रोल फ्लड्स, जो फ्लड्स आते हैं उनको कंट्रोल करने का, का काम भी करते हैं। To reduce the rate of evaporation, evaporation का रेट जो होता है वो भी कम हो जाता है। टू प्रोटेक्ट वाइल्ड लाइफ, जो वाइल्ड लाइफ होती है एनिमल्स को जो है अगर उनको उनके लिए अगर कोई सेफ जगह होती है तो वो होती है forest. To maintain the balance of atmospheric gases, तो एटमॉस्फेरिक जो गैसेस होते हैं अगर कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बन डाइऑक्साइड का जो प्रपोर्शन है वो एयर में बढ़ रहा है, लेकिन अगर ट्रीज हम लोग ज़्यादा लगाते हैं या फिर फॉरेस्ट ज़्यादा है तो उनके कारण बनने वाला ऑक्सीजन भी एयर में मिक्स होता है, तो यहाँ पे एटमॉस्फेरिक जो गैसेस होते हैं वो बैलेंस बना रहता है। Thus forest help improve and maintain the quality of the environment. तो फॉरेस्ट क्या करते हैं, हमारे एनवायरनमेंट को इम्प्रूव भी करते हैं और उसकी जो क्वालिटी होती है उसे मेंटेन भी बनाए रखते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे कि प्रोडक्टिव फंक्शंस क्या होते हैं। अभी देखिए मेडिसिनल प्लांट्स जो होते हैं वो हमें कहाँ से मिलेंगे, फॉरेस्ट से ज़्यादा मिलते हैं। और कौन से प्लांट्स होते हैं जिनका मेडिसिनल यूज़ हम लोग करते हैं, अड़ुलसा जिसे कहा जाता है जो कि कफ एंड कोल्ड के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है, ट्रीटमेंट किया जाता है इसके कारण। बेल जो होता है डायरिया के ऊपर यूज़ किया जाता है। नीम जो होता है फीवर एंड कोल्ड के लिए यूज़ किया जाता है। पेरीविंकल कैंसर के ऊपर यूज़ होता है। सिनेमन जो है डायरिया एंड नोजिया के ऊपर यूज़ होता है। एंड यहाँ पे दिया है सिंचोना, ये मलेरिया जो होता है उसके लिए काम। यहाँ पे तो हमें कुछ ही नाम दिए गए, लेकिन ऐसे बहुत सारे मेडिसिनल प्लांट्स होते हैं जो हम यूज़ करते हैं। जैसे कि prepare a list of medicinal plants like ashwagandha, shatavari, amla, hida, beda, tulsi and their uses. ये तो ये नाम आपने सुने होंगे कहीं ना कहीं। और छोटे जो बच्चे होते हैं उनको भी देखिए मेडिसिनल प्लांट्स जो घुटी हम देते हैं तो यही सारे मेडिसिनल प्लांट्स होते हैं जिन्हें घिस के उन्हें दिया जाता है। Take the help of your grandparents और people in your neighbourhood who have knowledge of plants to obtain this information. तो हमारे जो ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं ना, घर के बड़े होते हैं, उनको इनके बारे में पता होता है, तो आप उनसे भी पूछ सकते हो। Wood, we get strong and durable wood as also firewood from trees like a teak, mahogany, neem, acacia. उसके बाद है सुबाबुल। तो ऐसे कुछ ट्रीज दिए हुए हैं जिनको हम लोग क्या करते हैं, यूज़ करते हैं फायरवुड जलाने के लिए। Wood is use for making a furniture, farming implements and various other articles as well as in construction work. Construction जो वर्क होता है, बिल्डिंग्स वर्क जो होता है, या फिर आर्टिकल्स, अलग अलग आर्टिकल्स जो बनाए जाते हैं, या फिर फार्मिंग इम्प्लीमेंट्स जो बनाए जाते हैं, खेती में काम करने के लिए जो औजार बनाए जाते हैं उनके लिए भी वुड का यूज़ किया जाता है। Forest wealth includes fibres, paper, rubber, gum and aromatic substances. तो ये सारी चीज़ें हमें कहाँ से मिलेगी, फॉरेस्ट से मिलेगी, क्योंकि वहाँ पे ट्रीज होते हैं और ट्री से ये सारी चीज़ें हमें मिलती हैं। We get fragrant essential oils from lemon grass, vanilla, kewda, vetiver and यूकेलिप्टस। तो ये कुछ आ, नाम दिए हैं हमें प्लांट्स के कि जिनसे फ्रेगरेंट मतलब स्मेल आने वाली, अच्छी स्मेल आने वाली जो ऑयल्स होते हैं वो बनते हैं। Sandalwood and oil of for making soaps, cosmetics and essence sticks जो होती है उन्हें बनाया जाता है। जैसे कि चंदन की लकड़ी आपने सुना होगा, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है या फिर जिसका यूज़ होता है कॉस्मेटिक्स में ज़्यादा। In addition we get various fruits, bulbs and roots, honey, sealing wax, cashews, dyes etcetera from forest. तो कई सारी चीज़ें हमें क्या होती है फॉरेस्ट से मिलती है, तो इसके लिए वो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। What useful things will we have to do without is rubber is no, no longer available. अगर रबर अवेलेबल नहीं होता तो उसके अलावा हमारा क्या होता, विदाउट रबर क्या होता कि रबर की चीज़ें हम कैसे कितनी यूज़ करती है, अगर वो नहीं होता तो क्या होता कि उसकी जगह पे हमें कोई अल्टरनेटिव मिलता या नहीं मिलता, फिर उससे उसके कारण हमें कई सारे प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता, क्योंकि रबर के कारण जो है हमारे कई सारे चीज़ें जो होती है वो उनसे ही बनती है। What are the adverse effect of clearing of forest और कटिंग डाउन ट्रीज। तो इसके कारण एडवर्स इफेक्ट फिर क्या होंगे, क्योंकि फॉरेस्ट को आजकल क्या किया जाता है कि पॉपुलेशन बढ़ने के कारण जो है हमें रहने के लिए घर चाहिए, बिल्डिंग्स चाहिए, तो जहाँ पे ट्रीज़ होते हैं, फॉरेस्ट का एरिया होता है, उसे क्लियर किया जाता है और उसके ऊपर फिर बिल्डिंग्स बनती है। तो इसके कारण क्या होगा, ट्रीज़ के कारण तो सबसे मेन जो होता है ऑक्सीजन हमें मिलता है वो कम हो जाता है। उसके बाद बारिश के लिए हमें पता है कि वाटर साइकिल में भी इनका काफ़ी रोल होता है, तो उसके कारण रेन भी कम हो जाती है, मीन्स पानी हमें कम मिलेगा। उसके बाद जो है एयर पोल्यूशन अगर होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का, कार्बन डाइऑक्साइड हो, मोनोक्साइड, कार्बन मोनोक्साइड हो, या अगर एयर में ज़्यादा होते हैं तो वो इम्प्योरिटीज़ वो कम होने के लिए, हार्मफुल गैसेस को कम करने के लिए और ऑक्सीजन ज़्यादा इंक्रीज़ हो, इसके लिए कौन हेल्पफुल कर होते हैं हमारे लिए, तो ट्रीज़ होते हैं। उसके बाद हमने देखा ही कि फॉरेस्ट से जो ट्रीज़ होते हैं उनसे हमें कितनी सारी यूज़फुल थिंग्स मिलते हैं, तो वो भी नहीं मिलेंगे अगर हम लोग उन्हें कट करेंगे तो। हाउ टू कंजर्व फॉरेस्ट, तो कंजर्व करना मतलब उन्हें हम कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, कैसे बचा सकते हैं। Young tree should not be cut, कि यंग ट्रीज जो होते हैं उनको नहीं काटना चाहिए, तभी तो वो आगे जाके बड़े होंगे। Many more trees than are cut down should be planted and look after. अगर ज़रूरत है ही हमें ट्रीज़ को काटने की, तो अगर हम दस काटते हैं ट्रीज़ तो उसके बदले हमें पंद्रह या बीस ट्रीज़ को लगाना चाहिए और सिर्फ लगा के छोड़ना नहीं है, तो उनको उनकी थोड़ी सी देखभाल भी करनी चाहिए कि वो बड़े हो जाए और ठीक से बढ़ रहे या नहीं, ये भी हमें देखना चाहिए। The stringent restriction laws regulation regarding use of forest should be strictly follow. तो कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं अभी कि कोई भी कहीं पे भी जाके ट्रीज़ को नहीं तोड़ सकता है, तो कुछ पनिशमेंट अगर लोगों को दी जाएगी तो इससे क्या होगा कि थोड़ा सा ट्रीज़ जो कट करते हैं लोग वो थोड़ा सा नंबर ऑफ ट्रीज़ कम कट करेंगे। तो कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं तो उन्हें स्ट्रिक्टली फॉलो भी करना चाहिए।
ओशन रिसोर्सेज, समुद्र से हमें कौन से रिसोर्सेज मिलते हैं? Name the ocean of the earth. तो अर्थ के ऊपर जो पांच ओशन हैं उनके नाम आपको पता ही होंगे। Now is sea water useful to us even though it is salty. तो सी वाटर जो है वो सॉल्टी होता है, हमें सबको पता है, लेकिन फिर भी वो हमारे लिए यूजफुल क्यों होता है? क्योंकि समुद्र में कई सारे प्लांट्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं जो कि हमारे लिए इम्पोर्टेंट होते हैं। तो कई सारे यूज़फुल, अ, यूज़फुल चीज़ें जो है हमें सी से मिलती है। इसके लिए हम कह सकते हैं कि अगर भले ही उसका पानी सॉल्टी हो लेकिन उनसे कई सारे यूज़फुल चीज़ें जो है हमें मिल पाती है। We have learn that ocean occupy a greater part of the earth surface than land does. कि अर्थ से ज़मीन का हिस्सा अगर हम देखेंगे तो उससे ज़्यादा सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट जो है पानी का हिस्सा हमें दिखाई देता है अर्थ के ऊपर। Energy can be obtain on a large scale from ocean. तो जो हमें एनर्जी मिलती है वो सबसे ज़्यादा कहाँ से मिलती है? ओशन से। Sea waves at high and low tide and ocean currents are being use for generation of power. तो, अ, इलेक्ट्रिसिटी करने के लिए या, या फिर जनरेशन ऑफ पावर्स जो होते हैं वो भी कहाँ से किए जाते हैं? लो टाइड्स हाई टाइड्स को यूज़ करके उनसे क्रिएट किए जाते हैं। जैसे सिक्स स्टैंडर्ड में आपने ये पढ़ा होगा। Last year we have learn something about this in geography. तो हाँ, सिक्स स्टैंडर्ड में आपने ज्योग्राफी में ये पढ़ा होगा। There are reserves of a variety of natural resources in sea water at the bottom of the sea and beneath the sea bed too. कि जो, अ, समुद्र का पानी है उनसे तो रिसोर्सेस मिलते ही हैं, लेकिन सी समुद्र के बॉटम में या फिर जो सी बेड होते हैं, मीन्स पानी, अ, समुद्र का पानी जो होता है उसके नीचे की जो ज़मीन होती है सी बेड, तो वो भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। These resources available from seas and oceans are called marine resources. तो सीज या ओशन समुद्र से जो भी हमें रिसोर्सेज मिलते हैं इन्हें ही मरीन रिसोर्सेज भी कहा जाता है। Mineral and bio resources from oceans कौन से होते हैं? Are mineral to be found in the seas and on the sea bed as they are found inside the earth. जैसे ज़मीन के ऊपर अगर हम देखेंगे कि अर्थ के नीचे, अर्थ के अंदर अगर हमें मिनरल्स मिलते हैं या फिर, अ, किसी तरीके से रिसोर्सेज जो मिलते हैं जैसे कि नेचुरल ऑयल हो, गैस हो, तो क्या उसी तरीके से समुद्र के नीचे जो ज़मीन होती है, सी बेड जो होते हैं वहाँ पर मिलते हैं क्या? तो हाँ, वहाँ पर भी मिलते हैं। Scientists believe that billions of tons of minerals are to be found dissolved in ocean water. कि ओशन वाटर में बिलियंस ऑफ टन्स जो है मिनरल्स मिक्स है पानी के अंदर। There are very large reserves of tin, chromium, phosphate, copper, zinc, iron, lead, manganese, sulphur, uranium etcetera in the ocean and sea beds. तो यहाँ पे ये मिलते हैं। We get many types of gems, conches, shells and pearls from the sea. कि जैसे जो शंख होते हैं वो मिलते हैं, जेम्स जो रत्न होते हैं वो मिलते हैं, उसके बाद पर्ल्स मोती जो होते हैं वो कहाँ से मिलते हैं? तो ये सारी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें जो होती है वो हमें समुद्र से मिलती है। Real pearl are even costlier than gold. कि जो सोना होता है, सोना महंगा होता है, लेकिन उससे ज़्यादा जो रियल पर्ल जो होते हैं, मोती जो होते हैं, वो ज़्यादा महंगे होते हैं, जो कि समुद्र से हमें मिलते हैं। There are large scale reserve of mineral oil and natural gas at the bottom of sea. We avail of this by drilling oil and gas well. तो ज़मीन जो होती है समुद्र के नीचे की जो ज़मीन होती है वहाँ पर भी रिजर्व्स होते हैं मिनरल ऑयल और नेचुरल गैस के। तो वहाँ पे ड्रिलिंग ऑयल या फिर जो वेल्स बनाई जाती है उनके थ्रू ऑयल या फिर गैस फिर निकाला जाता है और उनको यूज़ किया जाता है। मरीन वेल्थ में देखिए यहाँ पे कई सारे टाइप्स के फिशेस जो होते हैं वो हम लोग खाते हैं, वो हमें कहाँ से मिलेंगे, समुद्र से मिलते हैं। उसके बाद जो कौन शंख जो होते हैं, शंख शिंपले हम जिसे कहते हैं, तो वो हमें यहाँ से मिलता है। उसके बाद पर्ल जो मोती होते हैं वो भी हमें यहाँ पे मिल जाते हैं। In India the first mineral oil well Sagar Samrat was drill in 1974 at the oil field called Bombay High for obtaining mineral oil and natural gas from the bottom of the sea. तो ये सबसे पहली मिनरल ऑयल को खोजने वाली कंपनी हम कह सकते हैं कि जो बॉम्बे हाई यहाँ पे है। नाइनटीन सेवेंटी फोर में इन्होंने क्या किया था कि सी के बॉटम में जो मिनरल ऑयल या फिर मिनरल गैस होता है उनको उन, उसे निकालने का काम उन्होंने किया था। The natural gas from this well is carried by a pipeline to a place called Uran. तो उरन जो जगह है वहाँ पे क्या किया जाता है, यहाँ से पाइपलाइन के थ्रू जो भी नेचुरल गैस होता है उसे लेके जाया जा-, जाता है। यहाँ पे पिक्चर में साइड में आपको दिया है। नेक्स्ट है मिनरल रिसोर्सेज फ्रॉम ओशंस। तो कौन से मिनरल सोर्स, रिसोर्सेज हमें मिलते हैं ओशन से? थोरियम जो कि use in a production of atomic energy में यूज़ होता है। Magnesium use in a flash bulb of a camera. Potassium होता है जो कि the main ingredient in production of soap और ग्लास फर्टिलाइजर्स का जो प्रोडक्शन होता है उसमें पोटेशियम को यूज़ किया जाता है। उसके बाद सोडियम होता है जिसे production of cloth and paper में यूज़ किया जाता है। सल्फेट होता है जिसे कि आर्टिफिशियल सिल्क बनाने में यूज़ किया जाता है। बायो रिसोर्सेज इन ओशन। अभी बायो रिसोर्सेज मीन्स क्या, कौन से एनिमल हमें यहाँ पे मिलेंगे? तो फिशेस होते हैं कई सा-, कई तरीके के। उसके बाद हम देखेंगे fishes like a pomfret, sea fish as also shrimps and prawns जो होते हैं, they are sources of proteins and vitamin, therefore mainly used as a sea food. जो सी फूड होता है उसमें कई तरीके के फिशेस जो है हम लोग खाते हैं। Dried shrimps, Bombay duck powder जो होती है use as a poultry feed and is a good manure भी उसे माना जाता है। शेल्स जो होते हैं यूज फॉर प्रिपरेशन मेडिसिन हो, ऑर्नामेंट्स, डेकोरेटिव आर्टिकल्स जो होते हैं शंख से बनाए जाते हैं। फंजाई जो होता है use for the production of antibiotics, इसके लिए यूज़ किया जाता है। शार्क एंड कॉड फिश जो होते हैं इनका यूज़ होता है producing edible oil rich in vitamin A, D and E. जो शार्क और कॉड फिश के ऑयल जो बनता है उसमें ए, डी, ई जो विटामिन्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में होता है। सी कुकुम्बर्स जो होते हैं used as a medicinal for treating cancer and tumours जो होते हैं उनके ऊपर ये यूज़ किया जाता है। तो इस तरीके से जो समुद्री जीव होते हैं, जो एनिमल्स होते हैं उनको भी यहाँ पे यूज़ किया जाता है। जो मिनरल्स होते हैं उनको भी हम लोग यूज़ करते हैं। एंड मरीन ऑक्यूपेशन कि समुद्र के ऊपर डिपेंड ऐसे कौन से ऑक्यूपेशंस जो होते हैं। तो फर्स्ट आएगा फिशिंग, ये तो हम सबको पता है कि मेन ऑक्यूपेशन तो यही होता है कि लोग फिशिंग करते हैं। सॉल्ट फार्मिंग, जो हम लोग नमक खाते हैं तो वो भी कहाँ से बनेगा, वो भी समुद्र का पानी होता है उससे ही बनता है, जिस, जिसे बनाती है बिग इंडस्ट्रीज़ बनती है वहाँ पे बनाया जाता है। ट्रांसपोर्ट बिजनेस होता है कि अगर जो शिप्स होती है उनके थ्रू ट्रांसपोर्ट किया जाता है, कुछ भी जो बिजनेस करते हैं लोग उसमें। सी टूरिज़्म होता है, मीन्स ऑफ फाइनेंशियल इनकम बढ़ाने के लिए लोग सी टूरिज़्म भी करते हैं। मैन्युफैक्चर एंड डेकोरेटिव आर्टिकल्स भी बनाए जाते हैं, जैसे कि जो भी मटेरियल उन्हें समुद्र से मिलेगा उनसे। Always remember natural resources are important for meeting our needs. कि natural resources जो होते हैं उनको हम क्यों यूज़ करते हैं, हमारी जो डे टू डे लाइफ की जो ज़रूरतें होती है वो पूरी होती है। Reserves of some resources are limited, जैसे हमने पहले देखा कि जो नेचुरल गैसेस हो, ऑयल्स हो, मिनरल्स हो, ये लिमिटेड फॉर्म में होते हैं। जैसे हमारी पॉपुलेशन बढ़ेगी वैसे ही उनके सोर्सेस नहीं बढ़ते हैं, तो वो लिमिटेड होता है। There is a danger that excessive use will lead to their early depletion. अगर हम इसी तरीके से कंटिन्यूसली उन्हें यूज़ करते रहेंगे, वेस्ट करते रहेंगे, तो एक दिन वो क्या हो जाएंगे, डिप्लेशन मतलब पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा। We must keep a control on the use of natural resources to maintain the balance in nature. अगर हमें नेचर में बैलेंस को बनाए रखना होगा तो हम क्या कर सकते हैं, ये जो natural resources है उनको अच्छे से यूज़ करेंगे, मेंटेन करके रखेंगे, कंट्रोल करेंगे हमारे यूज़ के ऊपर, उन्हें वेस्ट नहीं करेंगे, तब जाके हमारे नेचर को हम बैलेंस कर सकते हैं। तो देखिए स्टूडेंट, कुछ इस तरीके से आपको natural resources का ये पूरा लेसन दिया था, काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन भी आपको यहाँ से मिल जाएगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, आपके जो फ्रेंड्स होंगे सेवन स्टैंडर्ड में उनको शेयर कीजिए, और अगर आपने चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए।